वेलकमीन रसके, मैट्स मुंटर्स, एक्टर हमारा 9th exercise 9.2, now we discuss about the question number 5, find all the angles of the given figure, जो figure में given angle है, वो हम find out करेंगे, यहाँ पर parallel lines given है, two lines, यह line आपसें parallel हैं, यह दोनों line आपसें में parallel हैं, जहाँ पर भी parallel lines given हो, तो वहाँ parallel की जो property है, वो apply होगी, और linear pair और cross angles कहीं भी use हो सकते हैं, अब जो angle A है, यह 6x plus में 12 degree, और जो angle B की value है, 2x plus में 8 degree, अब यह दोनों line parallels हैं, या तो हम इसको transfer करेंगे यहाँ पर, या इसको transfer करेंगे यहाँ पर, दोनों में से एक value को हम transfer करेंगे according to rule, यहाँ हम naming कर लेते हैं, 1, जो angle 1 हमने naming किया, उसकी value हमारे पास क्या है, देखी, यह line के उपर है, और यहाँ भी यह line के उपर है, यह क्या है, corresponding angle है, और corresponding angle हमेशा equal होते हैं, तो angle 1 की value हमारे पास क्या हुई, 6x plus में 12 degree, ब्रेक्ट में reason देंगे, corresponding angle, इसलिए इसकी value, अब जो यह value होगी हमारे पास, यह बनती है, straight line, तो straight line पे हमेशा linear की property अप्लाई होते हैं, जो यहाँ से इस angle की value, 6x plus में 12 degree, और दूसरा angle हमारे पास क्या है, 2x plus में 80, दोनों मिला कर हमारे पास क्या होंगे, 180 degree, reason ब्रेक्ट में देंगे, क्या है यह linear pair, अब यहाँ पर, जो x x साथ add करेंगे, 6 or 2, 8x, और 12 or 8, 20 degree, 180 degree, x t value find out करनी है, तो one by one number को move करेंगे, सबसे पहले हम number को लेके जाएंगे, जो number place change कर रहा है, उसको हम बाद में right करेंगे, पहले जिनके position से में हैं, उनको वहीं रखेंगे, यहीं पर है, left hand में equal, यह हमारा right hand में है, इसका place change करेंगे, यहाँ plus का, इदर जाके यह number minus का हो गया, 160 degree, 8x, अब यहाँ से 8 को move करेंगे, x is equal to 160 degree, 8 यहाँ multiply में है, इदर जाके यह number divide ही मुझाद है, 8 to 0, और 0 की 0, x की value हमारे पास हो गई, 20 degree, x equal to 20, अब जो value एक ही है, उसमें हम x की value put करेंगे, 6x plus में 12 degree, जब भी value put करेंगे, इनके बीच में multiply का sign हो, वो show करेंगे, x की जगे हम 20 put करेंगे, और plus में 12, सबसे पहले multiply होता है, 6 to the 12, 0 और 12, उसके बाद addition, add करेंगे तो 132 degree, बीच की value put करेंगे, बीच के अंदर, 2x plus में 8, 2x की जगे हम 20 degree put करेंगे, और plus में 8, 22 जा, 40 और plus में 8, that means 48 degree, यहां से आप इनको check भी कर लीजिए, 8 और 2, 10, 1 carry, 4 और 4, 8, 180, that means, we are right, next question number 6, in the given figure state, whether the lines L and M, L और M, are parallel or not parallel हैं, या नहीं, तो इसके अंदर हमारे पास, parallel की जो property होते हैं, या तो उसमें corresponding angle equal होते हैं, या दूसरी property हमारे पास, की एकी तरफ के दुन्नों angles का sum, हमारे पास 180 होता है, या alternate angle होते हैं, तीनों property है, तीनों में से एक भी property हमारे पास hold हो जाएगी, तो उसको हम कहेंगे, की यह हमारे पास, इसको कलिवर रखते हैं, यहां से parallel lines है, अब यहां से इस figure के अंदर, figure में आप naming कर लीजिए, जो angles हैं, यहां पर यह given is 60 degree, और यह 60 degree, अब इनका यहां से देखिए, यह line है, transversal, एक line के इधर, और एक line के उधर, यह भी हमारे इन line से बहार है, और यह भी line से बहार है, exterior angles हैं, और exterior, हमारे angle है यह, exterior, और line से इधर, और एक उधर, alternate angle, और दोनों के हैं, दोनों के value के है, 60 degree, are equal, तो यह दोनों equal हैं, dis implies, जो L है, parallel है M के, alternate angle equal होतो, line हमारे क्या होती है, parallel होती है, तो यह हमारे पास, dis implies का sign होता है, कि यह जो words है, इसको implies करते हैं, कि आप पासल में यह line, parallel है, second के अंदर देखिए, यह दोनों lines हैं, और यह transverse line है, और एक ही तरफ के दोनों angles हैं, तो एक ही तरफ के angle की property होती है, कि दोनों का सम हम चेक कर लेते हैं, यहां से 108, प्लस में 62, तो second में 108, प्लस में 62, दोनों की value हमारे पास क्या हो गई, यहां से 8, 10, और 70, तो यहां से 170 डिगरी, तो यह हमारे पास क्या है, same side के angle है, same side के, same side angles, of, the transverse line, और दोनों की value हमारे पास क्या होनी चेक थी, 180, तो यहां से यह, दोनों की value हमारे पास हो गई, 70 डिगरी, तो यहां से, दोनों का sum हमारे पास क्या है, 170, this implies L, is not parallel to M, M के parallel नहीं है, अगर इन दोनों का sum हमारे पास 180 होता, तो कह सकते देखे हमें, L is parallel to M, now C part के नदर देखी, यहां से हम, इस angle से, हमें या तो, यह angle की नीड होगी, या हम यहां से, इसकी तरफ जंप कर जाते हैं, किसके थूप, vertically opposite angle है यह, यहां से देखिए, यह 110 है, तो यह value भी 110 हो, क्योंकि यह vertically opposite है, तो दोनों हमारे पास क्या होंगे, equal, और यहां यह 70 है, अब यह transversal line के, same side के angle होगे, यहां से, same side के हैं, तो दोनों की 100, plus में 70, तो दोनों की value हमारे पास क्या होगी, 180, तो यहां से, same side, same side angles, of a transversal line के, और sum is, 180, sum 180 है, तो this implies, L parallel है, M के, इसके parallel है, now we do question number 7, in the given figure, A parallel है, B के, find the value, angles हमने पास, W, X, Y, Z, सब की value हम, find out करेंगे, let's see in the figure, यह जो line है, आपस में parallel है, तो parallel lines मैं निमा आते हैं, देखें कि, parallel की property हम apply कर सकते हैं, अब यह दोनों line parallel है, तो यह एक transversal line की तरह, work करेंगे, एक line से इधर, और एक line से उधर, क्या है यह, alternate angle है, और alternate angle हमेशा, equal to the line पार लोतूं, W की value होगी, 58 degree, reason देंगे, bracket में, alternate angle, और अब दूसरी तरफ देखिए, यह value given है, इसका relation देखो, line से इधर, और एक line से उधर, यह transversal line की तरह work करेगी, तो एक्स की value भी होगी, 52 degree, जो यहाँ पे, वही यहाँ same, reason यह भी same रहेगा, alt, alternate angle है यह भी, अब यहाँ पर, यह तो हम triangle की property अप्लाई कर सकते हैं, यह linear pair की property अप्लाई कर सकते हैं, यह W प्लस Z प्लस में 52, तीनों angles मिलाकर, तीनों एक straight line मिलाते हैं, तो यह हो गई हमारी 180 degree, reason क्या है, linear pair, अब W की value हमारे पास 58 degree है, Z और 52 degree की value, यहाँ से हमारी Z की value हो जाएगी, 8 और 2, 10 और 5, 5, 10, 11, Z प्लस में 110 और इकोल टू 180, Z की value निकालेंगे हम, 180, यहाँ plus का इदर जाके यह number, minus का तो value हो गई, 70 degree is the value, अब यह 70, यह 58, यह 52, या तो हम यह line parallel हैं, और यह transverse line है, transverse line के एक ही तरफ के दोनों एंगल सा सम्भी 180 होता है, या फिर आप इसकी help ले सकते हैं, कि यह linear pair है, कहीं से भी आप angle की value निकाल सकते हो, X plus में Y, दोनों क्या होतते हैं हमारी पास, दोनों की value होगी 180 degree, यह क्या है, यह भी linear pair है, X की value हम निकाल सुके, 52 degree plus में Y equal to 180 degree, Y की value क्या होगी, 180 52 हैं plus का, इदर जाके यह number minus का, तो यहां से value आजाएगी हमारी Y की, 10 में से हमारे पास, 2 गए, 8 और 7 में से 5, 2 और 128, this is the value of Y.